दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमारा जो पहला प्रश्न बना है वो बना है एक रिपोर्ट के ऊपर। क्वेश्चन क्या बना है वो समझते हैं। क्वेश्चन दोस्तों ये बना है कि हाल ही में एक रिपोर्ट लॉन्च करी गई है, जारी की गई है, जिसका नाम है trends trends in international arms transfer 2020। ये जो रिपोर्ट है ये किसके द्वारा हाल ही में जारी की गई है, तो बहुत ही अच्छे से समझ लेना क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा ये कि इस रिपोर्ट को हाल ही में सिपरी के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो ऑप्शन नंबर एक इस ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक इंटरनेशनल संस्था है सिपरी, जो कि एक स्वीडिश यानी कि स्वीडन देश की एक संस्था है, जिसके द्वारा ये रिपोर्ट हाल ही में लॉन्च करी गई है, जिसका नाम है trends in international arms transfer 2020। तो इसमें दोस्तों ये जो टर्म यूज़ हुआ है सिपरी, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो आगे चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप सिपरी की वेबसाइट पर जाएंगे तो देखो सिपरी की वेबसाइट पर जैसे ही आप पहुँचेंगे तो वहाँ पर आपको ये रिपोर्ट दिखेगी जिसमें लिखा है trends in international arms transfers 2020। इस रिपोर्ट को हाल ही में इसने लॉन्च किया है। अब एग्जाम में कई बार ऐसा दोस्तों हुआ है कि सिपरी का फुल फॉर्म क्या है ये पूछा जाता है। तो सिपरी का फुल फॉर्म हो जाएगा Stockholm International Peace Research Institute. ये सिपरी का फुल फॉर्म हो जाएगा जो कि एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। अब दोस्तों क्या होगा कि ये जो सिपरी है ये एक स्वीडन देश की संस्था है और इसका जो मुख्यालय है ये ओस्लो नॉर्वे में है। स्थापना इसकी 6 मई उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। निर्देशक का नाम है डैन स्मिथ, ठीक है, ये इसका आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ में इस रिपोर्ट में क्या-क्या चीज़ें निकलकर सामने आई हैं वो भी तो एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है कि इस रिपोर्ट में क्या-क्या डेटा सामने आया है वो एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो आपको भी पता है कि देखो सिपरी की इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2016 से 20 के दौरान हथियार आयात करने के मामले में भारत कौन से स्थान पर रहा है। तो जो लोग इंग्लिश में समझते हैं वो समझें कि एक होता है टर्म इंपोर्ट। इंपोर्ट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को दूसरे देश से अपने देश को मंगाना, और एक्सपोर्ट मतलब दूसरे देश को भेजना। तो आयात का मतलब होता है किसी भी चीज़ को हम कितना मंगाते हैं। तो 2016 से 20 के दौरान में जो हथियार मंगवाने के ए, ए, रिपोर्ट में भारत जो है ये दूसरे स्थान पर रहा है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत इस मामले में दूसरे स्थान पर रहा है। अब इसमें आप देख सकते हैं ये क्या लिखा है यहाँ पर? लिखा है टॉप सिक्स आर्म्स इंपोर्टर्स। तो यहाँ पर आ, देखें तो हम लोग सऊदी अरेबिया पहले स्थान पर है। यहाँ पर इसको मैंने बहुत अच्छे से यहाँ पर कवर किया है। ये देखो, इसमें लिखा है कि हथियार को आयात करने के मामले में टॉप कंट्रीज़ कौन-कौन से हैं। सऊदी अरेबिया पहले स्थान पर है, भारत दूसरे स्थान पर आता है, तीसरे स्थान पर आता है इजिप्ट, चौथे स्थान पर आता है ऑस्ट्रेलिया और पांचवें स्थान पर आता है चाइना। तो ये टॉप के पाँच देश हैं, फाइव कंट्रीज हैं जिन्होंने ये टॉप फाइव की पोजीशन यहाँ पर बना रखी है। एक और चीज़ दोस्तों यहाँ से निकलकर सामने आई है कि इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2016 से 20 के दौरान भारत की जो हथियार आयात करने की क्षमता है उसमें कितने प्रतिशत की कमी देखी गई है। तो एक चीज़ हम समझ गए कि आयात करने के मामले में तो भारत दूसरे स्थान पर है, लेकिन जो इसकी हथियार आयात करने की जो क्षमता थी वो इस दौरान में तैंतीस प्रतिशत, कितना थर्टी थ्री परसेंट की कमी इसमें दर्ज की गई है। ये भी आपको याद रखना है। ये सारे पॉइंट्स मैं आपको वो बता रहा हूँ जो कि एग्जाम में बार-बार रिपीट हो सकते हैं। साथ ही साथ में पूरी दुनिया भर में जितने भी वैश्विक हथियारों का निर्यात होता है, निर्यात मतलब भेजना, एक्सपोर्ट की बात हो रही है, उस मामले में भारत की पूरी दुनिया में हिस्सेदारी है 0.2%। इस फिगर को भी याद रखना दोस्तों, एग्जाम में पूछने लायक क्वेश्चन है ये। तो ये बनेगा कि पूरी दुनिया में जितने भी वैश्विक हथियार निर्यात होते हैं, एक्सपोर्ट होते हैं, उसमें भारत का कितना परसेंट है, तो ये हिस्सेदारी होती है 0.2%। इस हिस्सेदारी के बेसिस पर भारत दुनिया का 24वां सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश बन गया है। हालाँकि अभी हम लोग बहुत ज़्यादा हथियार दूसरे देशों को नहीं बेच पाते हैं, लेकिन जब से ये आत्मनिर्भर भारत की मुहिम चली है उसके बाद से लगातार हम लोग का ये जो रैंक है वो इम्प्रूव कर रहा है और हम 24वें सबसे बड़े देश हैं जो कि दूसरे देश को हथियार निर्यात करते हैं। अब एक डेटा मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ कि वर्ष 2016 से 20 के दौरान भारत के शीर्ष तीन हथियार आपूर्तिकर्ता देश कौन-कौन से हैं। तो सबसे ज़्यादा हथियार हम लोग लेते हैं रूस देश से, जिसकी हिस्सेदारी है 49%। उसके बाद में आता है फ्रांस और तीसरे स्थान पर आता है इजराइल। तो सबसे ज़्यादा हम लोग हथियार लेते हैं रूस से, उसके बाद में फ्रांस और तीसरे स्थान पर आता है इजराइल। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन बनेगा कि इस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश कौन सा है, यानी कि हथियार दूसरे देशों को देने वाला एक्सपोर्टर।
ठीक है, तो दुनिया का सबसे बड़ा जो एक्सपोर्टर कंट्री है वो है नन अदर देन अमेरिका। तो संयुक्त राज्य अमेरिका जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें हम लोग देखेंगे हथियार निर्यात यानी कि एक्सपोर्ट करने के मामले में यूएसए पहले स्थान पर है, रसिया दूसरे, तीसरे स्थान पर है फ्रांस, चौथे पर है जर्मनी और पांचवें स्थान पर आता है चाइना। ठीक है, इस मामले में इंडिया की रैंक मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ 24। इंडिया जो है 0.2 परसेंट कंट्रीब्यूट करता है और 24वें स्थान पर लाई करता है। तो बहुत सारा डेटा है, आपको ये जो जितना भी डेटा मैंने बताया है आपको मेमोराइज़ करना है। इसका pdf मैं टेलीग्राम पर शेयर करूंगा, वहाँ से आप इसको मेमोराइज़ भी कर लेना। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के महानिदेशक यानी कि डायरेक्टर जनरल के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? आंसर हो जाएगा एम ए गणपति। हाल ही में एम ए गणपति को एनएसजी का नया डायरेक्टर जनरल बनाया गया है। Option number C will be the right answer. यहाँ पर एम ए गणपति का फोटो देख सकते हैं, जिन्होंने हाल ही में एनएसजी के डायरेक्टर, डायरेक्टर जनरल के रूप में अपॉइंट किया गया है। ये जो संस्था है एनएसजी, इसका मोटो कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है, वो है सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा, ओमनी प्रेजेंट, ओमनीपोटेंट सिक्योरिटी, ये इसका मोटो है। स्थापना 22 सितंबर 1986 को की गई थी और मुख्यालय इसका पड़ता है नई दिल्ली में। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, एक क्वेश्चन इससे, इस डेटा से आपको एग्जाम में मिल जाता है। इसी प्रकार से हाल ही में कुलदीप सिंह ने को हाल ही में किस संस्था का डायरेक्टर जनरल यानी कि महानिदेशक बनाया गया है? तो आंसर हो जाएगा हाल ही में सीआरपीएफ के जो नए डायरेक्टर जनरल बने हैं वो बने हैं कुलदीप सिंह, और उन्होंने इसका पद जो है ग्रहण कर लिया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो option number D will be the right answer. यहाँ पर आप इनका फोटो भी देख सकते हैं कुलदीप सिंह का, जिनको हाल ही में सीआरपीएफ का नया डायरेक्टर जनरल बनाया गया है। अब सीआरपीएफ का जो मोटो है वो है सर्विस एंड लॉयल्टी, सेवा और निष्ठा, और इसकी स्थापना हुई थी 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। अगला क्वेश्चन दोस्तों बनेगा कि हाल ही में वर्ल्ड स्लीप डे, विश्व नींद दिवस, जो कि आप सब लोगों को सबसे ज़्यादा लगती होगी, हर समय आपको नींद आती होगी, तो विश्व नींद दिवस जो है ये हर साल कब मनाया जाता है? तो एवरी ईयर 19 मार्च को, एवरी ईयर 19 मार्च को ये जो स्लीप दिवस है, विश्व नींद दिवस है, ये मनाया जाता है। दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखना, जब भी आपका एग्ज़ाम होगा उस समय आपको बहुत नींद आती है, लेकिन आ, उस समय मन में ख्याल आते हैं कि एक बार हमारा ये एग्ज़ाम निकल जाए उसके बाद में खूब अच्छे से सोएंगे। लेकिन आप हमेशा इस चीज़ को प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस करोगे, जैसे ही जिस दिन आपके एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएंगे उस दिन आपको देखना आपको नींद नहीं आएगी, ठीक है। तो हमेशा इस चीज़ को याद रखना कि हर चीज़ जो है एग्ज़ाम के टाइम में आपको प्रेशराइज़ करेगी, नेगेटिव चीज़ें मन में आएंगी कि सो लें, आराम कर लें, ऐसा कुछ नहीं है। आप पूरे फोकस के साथ में अपना पढ़ाई करते रहिए, वो उसी से ही आपका भला होना है। तो 19 मार्च को हर साल ये दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड स्लीप डे। अब 2021 की जो वर्ष 2021 की जो इसकी थीम है वो है रेगुलर स्लीप हेल्दी फ्यूचर। एक चीज़ और आपको याद रखना है कि कभी भी अपना जो स्लीपिंग आवर्स है उसको बहुत ज़्यादा रिड्यूस मत कर देना। एक नॉर्मल पर्सन को कम से कम आठ घंटे का स्लीप लेना पड़ेगा, ठीक है। कई लोग ऐसे होते हैं जो दिन में कम पढ़ते हैं, पूरी रात पढ़ाई करने की कोशिश करते हैं। विश्वास मानिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप जितनी भी कोशिश कर लें, अगर आप दिन में रात में जाकर पढ़ोगे तो दिन में आपको सोना ही पड़ेगा। तो अल्टीमेट गोल ये है कि रात में प्रॉपर नींद लीजिए और सुबह उठकर पढ़ने बैठ जाइए, ठीक है, क्योंकि नींद बहुत ज़रूरी होती है। अगर आपने नींद पूरी नहीं की तो आपका शरीर भी ख़राब होने लगता है। अगला प्रश्न बनेगा कि विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर फार्म किस देश में बनाया जा रहा है? आंसर हो जाएगा सिंगापुर। हाल ही में सिंगापुर देश में विश्व का सबसे बड़ा floating solar farm, floating solar farm, ठीक है, तो विश्व का सबसे बड़ा जो फ्लोटिंग सोलर फार्म है ये सिंगापुर देश में बनाया जा रहा है। Option number A will be the right answer. यहाँ पर आप देख सकते हैं world's largest floating solar power plant, ठीक है, तो विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट जो है ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये सिंगापुर देश में बनाया जा रहा है। ये पानी पर तैरता हुआ सोलर पार्क है जिससे कि बहुत ही ज़्यादा ऊर्जा उत्पन्न करी जाएगी। सिंगापुर की जो मुद्रा है वहाँ का डॉलर है, पीएम का नाम है ली सीन लूंग। आगे चलते हैं। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे, आयुध निर्माण दिवस प्रति वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो एवरी ईयर 18 मार्च को, हर साल 18 मार्च को ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे ये मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे जो कि हर साल 18 मार्च को मनाया जाता है, सशक्त भारत समृद्ध भारत, तो ये ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे इस दिन मनाया जाता है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड जो है ये दुनिया का सैंतीसवां सबसे बड़ा, एशिया का दूसरा सबसे बड़ा और भारत का सबसे बड़ा डिफेंस उपकरण निर्माण करने वाली संस्था है। पूरी दुनिया में ये सैंतीसवें स्थान पर आती है और एशिया का दूसरा सबसे बड़ा ये निकाय है।
अगर वर्तमान समय की बात करें तो इसके जो महानिदेशक हैं और अध्यक्ष हैं उनका नाम है सी एस विश्वकर्मा और इसका जो हेडक्वार्टर है ये कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है, ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, ग्लोबल रिसाइकलिंग डे, वैश्विक पुनर् पुनर् पुनरावर्तन दिवस प्रति वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा हर साल 18 मार्च को। किसी भी चीज़ को रिसाइकल करने का जो दिवस होता है, यानी कि अगर हम लोग यहाँ पर इसको हिंदी में देखें तो वैश्विक पुनरावर्तन दिवस, इंग्लिश थोड़ा, हिंदी थोड़ा सा डिफिकल्ट है, रिसाइकलिंग वर्ड हम लोग बहुत कॉमनली यूज़ करते हैं, तो ये मनाया जाता है 18 मार्च को। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। तो इसमें आप देख सकते हैं ग्लोबल रिसाइकलिंग डे जो कि हर साल 18 मार्च को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो 18 मार्च को ग्लोबल रिसाइकलिंग डे मनाया जाता है, तो ये आप इसको देख सकते हैं। अगर पूछा जाए कि वर्ष 2021 का इसका थीम क्या है, तो वर्ष 2021 का जो थीम हो जाएगा वो हो जाएगा रिसाइकलिंग हीरोज़। तो रिसाइकलिंग हीरोज़ इसका वर्ष 2021 के लिए थीम हो जाएगा। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है आपको दिख रहा होगा, जल्दी से इसका आंसर बताना ना भूलें। Thank you for watching this awesome video.